अन्य मंत्री जी दो-तीन मिनिट में बात खतम कर देना आपकी आप साथ मिनिट बोलूँगा सर नहीं ने कोई जान बुचके सर मैं मतलब आप ये मानते हो कि मैं किसी भी सदस्य कुछ भी बुला सकता हूं गया सर मैं इस देश के मजबूत ग्रिह मंत्री सरदार पट्रिल के बाद जिन्होंने अपनी मजबूती दिखाई मैं आपके माध्यम से सदन को बताना चाहता हूं कि मैं भारती जनता पार्टी का कारी करता हूं और भारती जनता पार्टी के नेत्रित में मानिय प्रधानमंत्री जी के नेत्रित में नीती भी है नियत भी है और ऐसा नेत्रित है जिसके कारण पूरे अपोजिशन को मैंने डरते हुए देखा इस देश में इस देश में इस देश में इस देश में सर फूलने की बिमारी है फूलने की बिमारी है आप यह समझे सर कि लगाता और मैंने सारे अपोजिशन के नेताओं को बैठो दाने अभी बिट्टू जी कह रहे थे आम आदमी पार्टी मैं लगातार लेकर आया सर किसे डर रहे हैं आप डर रहे होगे आपको वो नेता अच्छा लगता होगा क्योंकि कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के साथ जो लोग है न उनका हमेशा से रहा है इतियास जो कि बिट्टू जी बोल रहे थे कि जो देश तोड़ने वाले तत्व हैं जिनको कि इस देश की डिमोक्रेसी में विश्वास नहीं है जो अल्टरा लेफ्टिस्ट लोग हैं उनके साथ आपने समय समय पर समझोता किया है यही देश का इतियास है यही कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के समर्थित पार्टी का इतियास है और मैं बता हूँ आपको अध्यक्ष महोदे कि जब मुस्लिम लीग की अस्थापना हुवी, मैं बिल पर ही बोल रहा हूँ सर, कि मैं क्यों लड़ूंगा, मैं क्यों डरूंगा, जिस पार्टी को अध्यक्ष महोदे 0.38% बोट मिलता है, उसके साथ भारती जनता पार्टी कड़ाने को तयार है, और हम MCD नहीं, MCD से पूरा लोकसभा भी जीत कराएंगे, लेकिन भूलने की बिमारी है सर, मैं आपको बताओं कि मैं जिस राज्य से आता हूँ, मैं जो बात कहना चाहता हूँ सर, जारखंड राज्य से आता हूँ, यहां MCD का चुनाववा, भारती CEO's को चला रहा है, आप मुझे अपनी निती दिखाते हो, आप स्थिती दिखाते हो, आप मिल्समल्टी की बात करते हो, आप रिजर्वेशन की बात करते हो, यहां जम्मू कस्मीर की बहुत बात हुई सर, आप कहते हो, कॉंस्टिचूशन एकदम पूरा खत्रे में आ गया, कॉंस्टिचूशन खत्रे में आ गया, जम्मू कस्मीर में जब 370 था, आपको सिडूल कास्ट याद ही नहीं आ रहा था, सिडूल ट्राइब याद नहीं आ रहा था, वहां का जो लोकल बॉडी का एलेक्शन था है, वो याद नहीं आ रहा था, माननी ग्रिमंत्री जी के ने पार्टी के सांसद हैं, आप ही बताएं कि ये किस परिस्तिती में मुख्यमंत्री बनाएगे, इनको किस तरह से गुम्रा करके कॉंग्रेस ने और रमेश भंडारी ने बनाया, आप वो इतियास बूल गए, आपने एंटी रामा राव को किस दंग से हटाया, वो इतियास आप सोच ऊहे खाके बिल्ली चले हज को बात करने आएगे, आप क्या बात करना चाहते हैं? राश्त्ति के विवाशन तो बोले या इदिल्ली निगम तो बोलेगे बनाएगे? आप लोगों ने ये बाते कहीं, आप लोगों ने कहने को मजबूर किया, हम भारती जनता पार् का हूँ जो सुरू हुआ टैग और गार्डन से हकीकत नगर में रहा दिल्ली विस्विद्याले में रहा वो महिपालपूर में रहा साइनिक फार्म जैसी एक अनुथ्राइज कॉलोनी में भी रास है और आज जो है भारती जंता पार्टी की कृपा से आज ये ल्यूटें दिल नहीं है और आप जो है अल्टा लेफिस्ट पार्टी के नाम पर एक नोसन क्रियेट किये हुए हो मेरा आपके माध्यम से आग रह सर कि भारती जंता पार्टी किसी से ने डरती किसी की परवा नहीं करती अपने दिल से पढ़ाय दिलकाल आपने गवर्नर के आधार पर हमारी सरकार को वरखास्त किया था आपने कल्यान सिंग को परखास्त किया आपने सांता कुमार को परखास्त किया आपने भारो सिंग से खावत को परखास्त किया लेकिन हमारे प्रधान मंत्री ने और हमारे ग्री मंत्री ने जिस तरह से कि बंगाल में हमारे कारिकरतां को आपने चुंचुल कर मारा एक बाबरी मस्जिद इमोलिशन होने के कारण 92 में यदि कल्यान सिंग की सरकार पर खास होती है हमारे तो कारीकरता मरे आपने महिलाओं का रेप किया बच्चों की हत्या की आज रांपूर हाट में लोगों को चला दिया उसके बाद भी हमने न 355 लगाया आज आपको जगदीर धंडगर बरबाद लगते हैं यदि थराब लगते हैं बगर सिंग कोशियारी लगते हैं मेरा आपके माधियम से आग रहा है कि ये सरकार जो बिल लेकर आई है और कभी भी कभी भी हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि 0.3% वोट लेकर आने वाली आम आ आधार पर नोसर नहीं बनाएए और इस बिल का साथ दीजिए इन्ही सब्दों के साथ जयें जये मारुद मुझे लगता है आपको समझा है मानिय गर्भ मुंती